Good morning students! Today is 26th of May. I am going to teach you your English book of class 8. आपका chapter कौन साह है? वही जो है, the ant and the cricket. चीटी और जिंगूर. Page number आपका 206 से चालु कर रहा हो. आपको stranger कौन साह है 3. आपको जो है, today I am explaining your stranger 3 को explain कर रहा हो. at last by starvation starvation means क्या होता है भुखमरी and famine famine मिज़ क्या होता है जो आकाल made bird और अंत में जो है भुखमरी और अकाल ने जो है जिंगुर को निर्भीक और सासी बना दिया bird मिज़ क्या होता है निदर और या निर्भीक होता है At last by starvation and famine और अंत में भुकमरी और आकाल ने जिंगुर को निर्भीक या निडर बना दिया All dripping with weight जिंगुर पूर्ण रुप से भिगा हुआ था The cricket was traveling with cold थंडी का समय था इसलिए जिंगुर जुए ट्रेंबल कर रहा था था थंड से काप रहा था T-R-E-M-B-L-I-N-G traveling with cold थंड से कापना जिंगुर जुए पूर्ण रुप से भिगा हुआ था और थंड से काप रहा था Away, away he set off to a miserly and set off means क्या होता है went गया Away, away he set off to a miserly, miserly मिन्स क्या होता है कंजूस और end मिन्स चिटी तब जिंगुर जुए एक कंजूस चिटी के पास गया Away, away he set off to a miserly end और इसके बाद होता है एक कंजूस चिटी के पास गया फिर क्या हुआ तो शी इप यह जानने के लिए यह उसे यह आसा थी जिंगुर को यह आसा थी To keep him alive, he would grant him shelter from rain जिंगुर को यह आसा थी कि उसे जीवित रखने के लिए चिटी क्या देगी उसको चिटी जो है उसको बरसा से आसरे देगी, बरसा से बचने के लिए shelter देगी S-H-E-L-T-E-R, shelter means क्या होता है आसरे, जिंगुर को यह आसा थी To keep him alive, कि उसको जीवित रखने के लिए he would grant him shelter from rain चिटी grant means देगी, shelter means आसरे from rain बरसा से बचने के लिए चिटी उसको आसरे देगी, क्यों देगी ताकि वह जीवित रह सके जिंगुर को जीवित रखने के लिए चिटी उसको आसरे देगी And a mouthful of grain Mouthful means क्या होता है, कौर या निवाला, भोजन का जो कौर होता है या निवाला होता है Of grain और चिटी उसको और क्या देगी, अनाज का एक निवाला देगी यह खाने के लिए अनाज का एक कौर देगी And a mouthful of grain Grain क्या होता है, अनाज और चिटी क्या करेगी जो है, चिटी ग्राट करेगी A mouthful of grain खाने के लिए एक कौर या एक निवाला अब आपका ये fourth stage है He wished only to borrow लेकिन जहां तक जिंगुर का सवाल था जो है जिंगुर क्या चाहता था कि उसको सब कुछ उधार मिले जिंगुर को उधार चाहिए था जिंगुर उधार की कामना करता था He wished only to borrow वह चाहता था कि चिटी उसको उधार खाने के लिए भोजन दे खाने के लिए भोजन उधार दे B O O R O O He would repay it tomorrow वह इसे यानि कि जो उधार चिटी से लेगा उसको जो है कल चुकता कर देगा यानि कि आने वाले समय में वह चिटी से लिया गया उधार चुकता कर देगा He would repay it tomorrow T O M O O O R O W If not और यदि उसे भोजन नहीं मिला जिंगूर क्या सोचता है कि यदि उसे भोजन नहीं मिला He must die वह अवज से मर जाएगा आप starvation भोग से मर जाएगा And sorrow S O O O R O W भूख और दुख से वह मर जाएगा क्रिकेट क्या सोचता है जिंगूर क्या सोचता है कि if not यदि उसे भोजन नहीं मिला He must die of starvation And sorrow तो वह भूख से और दुख से तकलीब से क्या हो जाएगा जोए वह मर जाएगा Sage the end to cricket चीटी ने जिंगूर से कहा चीटी जोए जिंगूर से क्या कहती है Sage the end to cricket And जिंगूर से कहती है I am your servant मैं तुम्हारी सेवक हूँ I am your servant and friend और तुम्हारी मित्र भी हूँ मैं तुम्हारी सेवक और मित्र हूँ मैं तुम्हारी सेवक भी हूँ और तुम्हारी मित्र भी हूँ But we ends Never war लेकिन हम चीटिया कभी भी उधार नहीं मांगते But we ends Never war हम चीतिया कभी भी उधार नहीं मांगते वी एंड्स नेवर लेंड और न तो हम लेंड मिस क्या होता है उधार देना और बारो मिस उधार मांगना वी एंड्स नेवर लेंड और हम चीतिया कभी उधार देते भी नहीं हैं हम चीटी कभी उधार मांगते भी नहीं हैं और हम चीटियां कभी उधार देते भी नहीं हैं बट वी एंड नेवर बारो, वी एंड नेवर लेंड, बट टेल मी, लेकिन जिंगूर आप मुझे यह बताईए, बट टेल मी डियर क्रिकेट, लेकिन प्रिय जिंगूर मुझे यह बताईए, क्या तुमने कुछ नहीं बचाया, बट टेल मी डियर क्रिकेट, प्यारे क्रिकेट मुझे यह बताओ, क्या तुमने कुछ नहीं बचाया, जबकि मौसम बहुत अच्छा था, जबकि मौसम बहुत बढ़िया था, कोशन मार्क, इन्वर्टिट कामा, क्लू, यह आपका 3 और 4 इस्टेंजा, पेज नमबर 206 पर अपने बुग खोल कर देखिएगा, 3 और 4 इस्टेंजा की एक्स्प्लानेशन हिंदी में क्या हूँ, अब आपको क्या करना है, अपनी कौपी खुलनी है, और आपको जो है अपना पेन ले लेना है, क्लास्वर की कौपी के ऊपर क्या लिखना है, दे एंट एंड दे क्रिकेट, यह आपके पोयम का नाम है, अब आप वाले क्या करेंगे फरस्ट में, वर्स मिनिंग आप लिख लेंगे, वर्स मिनिंग इन हिंदी, पहला क्या है, B-O-L-D, बोल्ड, बोल्ड मिनिंग क्या होता है, निर्भी क्या, नीडर, आपका नमबर टू है, ट्रेम्बल विद कोल्ड, मिनिंग क्या होता है, ठंड से कापना, कापर चंदर बिंदु है, ट्रेम्बल विद कोल्ड, ठंड से कापना, आपका तिशरा है shelter, s-h-e-l-t-e-r, shelter मिस्ट क्या हो जाएगा, आसरे चौथा क्या है, mouthful, m-o-u-t-h-f-u-e-l, mouthful मिस्ट क्या होगा, korea, nivala आप 1-2-4, जो है, 20 सेकेंड में आपको write down करना है, अच्छी writing में वहाँ बोल बोल कर आपको लिखना है, classwork की copy में कर दो दों एसरेकी का है थे बोल जो झाला है, जब आपको शीआ है, आसरेकेंड में आपको लिए अब आगे बढ़िए जो है अब क्या है आपका फाइफ ग्रांट गी आर एंटी ग्रांट मिस क्या होता है यहां से और सारो तक आपको 20 सकेंड में राइट डाउन करना है झाल अब आगे बना जाए अब क्या है आपका ज Dazu LEND LEND मैं पिसक्या होता है UDHAR DENA L E N D में मिजर मिजर मी क्या होता है कंजूस का परबिंदू जो प्रबड़ाओ के मातरा और से कंजूस इसको आपको 10 सेकेंड में लिखना है अब आई नेक्स्ट नेक्स्ट आपका क्या जे नेक्स्ट आपको करना है है फॉल्स स्टेटमेंट सही कतन के लिए टी और फॉल्स स्टेटमेंट के लिए आपको एफ लिखना है पहला इस्टार्वेशन एड़ फेमी मेंड़ दक्रिकेट टिमीड भूख और अकाल ने जो है क्रिकेट को जिंगुर को डरपोक बना दिया यह लाइन आपका क्या है यह क्या है statement जो है यह statement आपका false है अब दूसरा क्या है the end was miser by nature end जो है सुभाव से conjuist थी यह आपका statement true है the end was miser by nature सुभाव से चीटी conjuist थी यह statement आपका true है अब आपको यहां से यहां तक जो है अपनी copy पर write down करना है अब नेक्स आगे बढ़िये जो है तीशरा the cricket meet the end to get shelter and food जिंगुर जो है चीटी से आस्रे और भोजन पाने के लिए मिला यह statement आपका true है next क्या है आपका ends always borrow and lend चीटी हमेंसा उधार देती हैं और उधार लेती हैं यह statement आपका false है यहां से यहां तक आपको no down करना है फिप्टीन सेकेंड में क्या है अब आगे बना जाए जोए दा एंट सेज टू दा क्रिकेट चिटी ने जिंगूर से कहा I am your mistress and enemy मैं तुमारी जोए मालकीन हूँ और तुमारा दुस्मन हूँ ये स्टेट्मेंट आपका फॉल्स है इसके बाद आपका six the cricket wanted to borrow food जिंगूर जोए भोजन उधार लेना चाहता था ये statement आपका true है the cricket wanted to borrow food जिंगूर जोए भोजन उधार लेना चाहता था ये आपका true है seven cricket said that if he did not get food and shelter जिंगूर ने कहा कि यदि उसे जोए भोजन और आश्रे नहें मिला he would surely die of starvation and grief तो वह भुक और दुख से मर जाएगा ये line आपका true है आपको जोए यहां से यहां तक अपनी copy पर within 15 seconds write down करने है इसके बाद यह लास्ट है आपका eight the cricket went to a spider to borrow food the cricket went to a spider to borrow food cricket जो है जिंगूर जो है spider के पास भोजन मागने के लिए गया यह आपका line कैए जो है false है the cricket went to a spider मकड़ी के पास गया two borrow food बोजन मागने के लिए यह आपका line कैए जो statement स्टेटमेंट यह स्टेटमेंट आपका फॉल्स है अब देख लिएगा आपका कोशन और आंसर है आंसर देख फॉल्विंग कोशन्स वेर दिट देख क्रिकेट गो क्रिकेट कहां गया आंसर देख क्रिकेट वेंट टू एन आंट जिंगुर जो है एक चीती के पास गया नेक्स्ट क्या है आपका जो है वाट मेट देख क्रिकेट बॉल्ड क्रिकेट को नीडर क्या चीज बना दिया आंसर इस्टारवेशन और फेमीन मेट देख क्रिकेट बॉल्ड और यह तिसरा आपका यह लास्ट है जो है वाट दिद द आंट आस्द क्रिकेट एंट ने जिंगुर से क्या कहा आपको जो है 15 सकेंड में यह पूरा जो है राइट डाउन करना है है अब आपका homework क्या होगा आपका homework है जितना पढ़ाय गया है वर्ड मिनिंग टू फाल्स और कोशर आंसर आपको अपने homework कापी में बोल बोल करके राइट डाउन करना है जो दोसे बोल कर लिखना है इस spelling पर आपको ध्यान देनी है आज के लिए बस इतना ही बाकी next term पर make proper use of your time and be cheerful that's all